दोस्तों, क्या आपको भी इस तरह से मैसेज आ रहा है आपके मोबाइल पे और एक तरह से टोन बज रहा है इस प्रकार से कि ये मैसेज अलर्ट आ रहा है, बार बार ये बज रहा है आपको, दो बार तीन बार आ रहा है दिन भर में, तो इसका क्या मतलब है? ठीक है ना। Emergency alert इस तरह से सीधे मोबाइल पे आप कोई काम कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, सीधे ये मोबाइल पे sms इस तरह से जो है अपीयर हो जा रहा है, शो हो जा रहा है और अलर्ट भी बजने लग रहा है, फोन ऐसे लग रहा है कि कुछ हो गया फोन में। तो इसका क्या मतलब है हम आज की इस वीडियो में जानेंगे। क्या इससे आपको नुकसान है, क्या इससे आपको आ, कोई दिक्कत है, आपको करना क्या चाहिए, सारी चीजें हम यहाँ पे डिस्कस करके बताएंगे ताकि आप जो है आसानी से समझ सके। इस प्रकार से हिंदी में भी मैसेज आ रहा है आप लोगों को, यहाँ पे Emergency Alert एक्सट्रीम यहाँ पे लिखा जा रहा है। तो सबसे पहले समझते हैं कि इस मैसेज अलर्ट का क्या मतलब है। देखिए फ्रेंड्स, भारत सरकार ने कुछ दिन पहले एक जो है प्रेस विज्ञप्ति में जारी किया था, सूचना एवं संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा जो है ये नोटिफिकेशन भेजा जा रहा है, सबके मोबाइल पे जा रहा है। इसका क्या मतलब है, इसके जो है बेनिफिट्स आपके क्या होने वाले हैं। देखिए, ये अलर्ट जो है ना आप ही के लिए किया जा रहा है, आपके मतलब हित के लिए किया जा रहा है। आपका हित का मतलब क्या, जब भी भविष्य में मतलब फ्यूचर में अगर कोई आपदा आती है या कोई भी साइबर आ, हमला होता है या कोई भी आ, आपदा में मतलब भूकंप आने वाले हैं, कुछ भी आने वाला है या भारी बारिश आने, कुछ भी मतलब एक आपदा तरह की जो चीजें होने वाली है पूरे इंडिया में, तो उस तरह से जो है आपको अलर्ट किया जा सकता है। तो ये क्या हो रहा है ना कि इस तरह से आपको जो है मैसेज भेज के एक टेस्टिंग चल रही है। यहाँ देखिए साफ साफ लिखा गया है, भारत सरकार की वेबसाइट है P I B dot G O V dot in की वेबसाइट से ये मैंने निकाला हुआ है और इसमें साफ साफ लिखा गया है कि दूरसंचार विभाग आपदाओं के दौरान, देख रहा है ना लिखा रहा है कि आपदाओं के दौरान अगर जब भी आपदा आएगी ना उस दौरान जो है सभी को ब्रॉडकास्ट अलर्ट जारी करके सरकार जो है अलर्ट कर देगी कि आप जो है अलर्ट हो जाइए, इस तरह की गतिविधियां होने वाली है, इस तरह से भूकंप आने वाले हैं या जो भी होना, मतलब जो भी आपदा आएगी उसको जो है आपातकालीन संचार के माध्यम से जो है अलर्ट जाएगा सबके मोबाइल पे। तो इसकी टेस्टिंग चल रही है। टेस्टिंग इन द सेंस सरकार जो है इसका निरीक्षण कर रहा है, परीक्षण कर रहा है कि क्या ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इसी चीज को लेकर जो है सरकार ये मैसेज भेज रही है आपके मोबाइल पे, ये परीक्षण चल रहा है। देखिए ऑलरेडी जो है ये कनाडा, यूएस मतलब जो भी विकसित देश है ना, ये जो है सुविधाएं दे रखी है मतलब आम नागरिक को। अगर जब भी मान लीजिए यूएस में कोई अलर्ट आता है, कोई इमरजेंसी आती है, कोई आपात आपातकालीन स्थिति आती है, तो सबके मोबाइल पे sms चला जाता है। इसी तरह से sms जाता है जिस तरह से आप अगर फेस किए हैं तो ऐसे ही तो आप अलर्ट हो जाते हैं। तो ये जो है भारत सरकार इसकी टेस्टिंग कर रही है। यहाँ लिखा हुआ है देखिए, भा, यह भारत सरकार के द्वारा, यह भारत सरकार के दूरसंचार विभाग द्वारा सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम के माध्यम से भेजा गया एक नमूना परीक्षण संदेश है। कृपया इस संदेश पर ध्यान न दें क्योंकि इस पर आपकी ओर से किसी कार्रवाई की आवश्यकता नहीं है। यह संदेश राष्ट्रीय आपदा प्रबंध प्राधिकरण द्वारा कार्यान्वित किए जा रहे हैं। मतलब इसका प्रशिक्षण किया जा रहा है, मतलब इसका टेस्टिंग चल रही है कि मैसेज हम लोग किस तरह से भेजेंगे अगर कोई भी आपदा आती है उस केस में। तो, तो आप लोगों को बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। जब इस तरह का आप लोग को अलर्ट आ रहा है ना, तो आप सिंपल उसको सुन लीजिए और यहाँ ओके बटन मिलेगा, ओके कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और जब ये अलर्ट आ रहा है ना, उससे पहले आपको मैसेज भी जरूर मिला होगा इनबॉक्स में कि इस तरह से जो है टेस्टिंग चल रही है, आपको इस तरह से अलर्ट मिल सकता है, उससे कोई मतलब नहीं है, आप ओके कर देना है। तो ये अलर्ट जो है भारत सरकार के दूरसंचार विभाग के द्वारा जो है किया जा रहा है। सेल ब्रॉडकास्टिंग के माध्यम से ये भेजा गया एक जो है नमूना प्रशिक्षण है, मतलब जो है एक डेमोस्ट्रेशन प्रशिक्षण है, डेमो यहाँ पे किया जा रहा है ताकि जो है आने वाले भविष्य में अगर कोई भी आपातकालीन स्थिति आती है पूरे भारतवर्ष में या एक उस एरिया में, तो सबको जो है इस तरह से ब्रॉडकास्टिंग करके अलर्ट किया जा सके। ये देख सकते हैं 20 जुलाई 2023 के डेट में ही दिल्ली पीआईबी के द्वारा जो है ये नोटिस जारी किया गया था, जिसमें बोला गया था कि दूरसंचार विभाग आपदाओं के दौरान आपातकालीन संचार बढ़ाने के लिए सेल ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम का परीक्षण करेगा। दूरसंचार विभाग को यह घोषणा करते हुए खुशी हो रही कि वह राष्ट्रीय आपदा प्रबंध प्राधिकरण के सहयोग से आपदाओं के दौरान आपातकालीन संचार को बढ़ाने और मूल्यवान नागरिकों की सुरक्षा एवं भलाई सुनिश्चित करने के लिए यह एक सेल ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम परीक्षण करेगा। तो ये आप ही के भलाई के लिए, आप ही की सुरक्षा के लिए है सरकार ये जो है कर रही है। ये अभी टेस्टिंग मोड में है, बहुत जल्द जो है इसको टेस्ट कर लिया जाएगा, उसके बाद से मैसेज नहीं आएगा। मैसेज कब आएगा? तो जब कोई आपातकालीन स्थिति आएगी तभी आपको ये मैसेज देखने को मिलेगा। फिलहाल अभी एक दो बार मैसेज आपको देखने को मिल सकता है, सबके मोबाइल पे जा रहा है, जो भी Android मोबाइल रन करते हैं उन सबके पास ये मैसेज जाएगा एज अ परीक्षण के तौर पे। समझ रहे ना, देश के नागरिकों और समुदाय की सुरक्षा के प्रति हमारी निरंतर प्रतिबद्धता में प्रत्येक दूरसंचार सेवा प्रदाता और सेल ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम का परीक्षण किया जा रहा है। विभिन्न मोबाइल ऑपरेटरों और सेल ब्रॉडकास्ट सिस्टम की आपातकालीन चेतावनी प्रसारण क्षमताओं की दक्षता और प्रभावशाली की आकलन करने के लिए ये परीक्षण समय समय पर देश भर के विभिन्न क्षेत्रों में किया जाएगा। तो अलग अलग क्षेत्र वाइज जो है ये प्रशिक्षण चल रहा है। आपके मोबाइल पे इस तरह से अगर अलर्ट मिल रहा है तो इससे घबराने वाली बात नहीं है। ये भारत सरकार के दूरसंचार विभाग के द्वारा जो है ये टेस्टिंग करा किया जा रहा है कि अलर्ट मतलब कैसे हम लोगों तक पहुंचा सकते हैं अगर कोई भी आपदा आती है उस एरिया में या उस जगह पे या उस राज्य में या उस डिस्ट्रिक्ट में। तो ये जो है अभी टेस्टिंग चल रहा है। यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि सेल ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम एक आधुनिक तकनीक है जो हमें एक निर्दिष्ट भौगोलिक क्षेत्र के भीतर सभी मोबाइल उपकरणों पर आपदा प्रबंध के लिए महत्वपूर्ण एवं समय संवेदनशील संदेश भेजने की अनुमति देता है, भले ही प्राप्तकर्ता स्थानीय निवासी हो या आगंतुक हो। यह सुनिश्चित करता है कि महत्वपूर्ण आपातकालीन नागरिक समय पर अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचे। इसका उपयोग सरकारी एजेंसी और आपातकालीन सेवाओं द्वारा जनता को संभावित खतरों के बारे में सुनिश्चित करने और गंभीर परिस्थितियों के दौरान उन्हें सचेत रखने के लिए किया जाता है। सेल ब्रॉडकास्ट का उपयोग आमतौर पर आपातकालीन सतर्क करने के लिए किया जाता है, जैसे कि गंभीर मौसम की चेतावनी, जैसे सुनामी, फ्लैश फ्लड, भूकंप, सार्वजनिक सुरक्षा संदेश, निकासी नोटिस या अन्य महत्वपूर्ण जानकारी आदि के लिए ये किया गया है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि जब भी कोई मान लीजिए फ्लड होने वाला है, भूकंप आने वाला है, फ्लैश सुनामी आने वाली है या कोई भी साइबर सिक्योरिटी का मामला हो, तो इस तरह से आपको मैसेज भेजा जा सके, सभी को अलर्ट किया जा सके। तो जब भी कोई अलर्ट होगा तो सरकार इसी तरह से आपको मैसेज भेजेगी। तो अभी ये जो है एक डेमो के तौर पे जो है सरकार ये टेस्टिंग कर रही है, बहुत जल्द इसको जो है लागू कर दिया जाएगा पूरे इंडिया में। परीक्षण अवधि के दौरान लोगों को अपने मोबाइल उपकरणों पर कृत्रिम आपातकालीन सतर्कता संदेश प्राप्त हो सकता है। हम आश्वस्त करते हैं कि ये अलर्ट नियोजित परीक्षण प्रक्रिया का हिस्सा है और वास्तविक आपत्ति स्थिति का संकेत नहीं देता है। भ्रम से बचने के लिए प्रत्येक परीक्षण चेतावनी को स्पष्ट रूप से नमूना परीक्षण संदेश के रूप में निरूपित किया जाएगा। तो ये जो है देख सकते हैं, ये ऑफिशियली अपडेट है। अगर आप इसको अंग्रेजी में पढ़ना चाहते हो तो यहाँ पे अंग्रेजी यहाँ पे दिया गया है, आप अंग्रेजी में भी इसे पढ़ सकते हैं। और मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। अगर आपको इस तरह से मैसेज आ रहा है तो कोई ज्यादा घबराने वाली बात नहीं है। ये भारत सरकार के दूरसंचार विभाग के द्वारा मैसेज जो है भेजा जा रहा है, परीक्षण किया जा रहा है, एक तरह से डेमोन्स्ट्रेशन किया जा रहा है कि आपातकालीन में सबको मैसेज भेजकर किस प्रकार से संदेश दिया जा सकता है। तो ये मैसेज का कोई दिक्कत नहीं है आप लोगों के साथ। आप जब भी मैसेज आ रहा है तो आप ओके कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। दो बार तीन बार मैसेज आएगा, ओके करेंगे, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला है। तो आई होप फ्रेंड्स आप लोग समझे होंगे इस मैसेज का क्या मतलब है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।